तो दोस्तों वही हुआ जिस बात का डर था। अवध विश्वविद्यालय से रिलेटेड ये खबर देखिए, काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाला आज के मुख्य खबर अवध विश्वविद्यालय से रिलेटेड। अवध विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रविशंकर सिंह ने इस्तीफा दे दिया है, अपने पद से त्याग पत्र दे दिया है। आनंदीबेन पटेल को अपने पद से त्याग पत्र यानी कि रिज़ाइन कर दिया है। अब प्रोफेसर रविशंकर सिंह जी अवध विश्वविद्यालय के कुलपति नहीं है। क्या है मामला, पढ़ेंगे विस्तार से और जानेंगे। तो हमने यहाँ पे क्लिक किया, अमर उजाला की यह खबर दिखा रहा हूँ। खबर यह है कि अवध विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रविशंकर सिंह ने मंगलवार रात अचानक इस्तीफा दे दिया। राज्यपाल व कुल कुला, कुलाधिपति आनंदीबेन पटेल ने उनकी जगह प्रोफेसर रवि राजेंद्र सिंह यानी कि प्रोफेसर रज्जू भैया विश्वविद्यालय के जो कुलपति हैं उन्हीं को फिलहाल कार्यभार संभाला है। उनकी जगह राजेंद्र भैया राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय प्रयागराज के कुलपति प्रोफेसर अखिलेश कुमार सिंह को अवध विश्वविद्यालय अयोध्या के कुलपति का अतिरिक्त कार्यभार नियमित नियुक्त होने तक सौंपा है। यानी कि जो रज्जू भैया के प्रोफेसर सॉरी रज्जू भैया के जो कुलपति महोदय हैं अखिलेश कुमार सिंह जी, वही फिलहाल अवध विश्वविद्यालय के कुलपति का कार्यभार संभालेंगे। मामला बड़ा ही गंभीर है, वजह जानेंगे तो आप ताज्जुब करेंगे कि यह इस्तीफा क्यों दिया गया। तो देखिए, इस संदर्भ में विश्वविद्यालय का कहना है कि प्रोफेसर रविशंकर सिंह ने मंगलवार को रात को निजी कारणों से, यहाँ विश्वविद्यालय दावा कर रहा है कि कुलपति महोदय ने निजी कारणों से कुल अधिपति को अपना इस्तीफा सौंपा है, जबकि सूत्र बताते हैं कि उनके खिलाफ आरोपों की लंबी फहरिस्त को देखते हुए उनसे इस्तीफा लिया गया। अब मामला क्या है, कौन से वो आरोप हैं? तो पहला आरोप देखिए, विश्वविद्यालय के कौटिल्य प्रशासनिक भवन में के सभागार में बुधवार को सुबह वर्तमान कुलपति प्रोफेसर रवि सिंह ने नवागत कुलपति प्रोफेसर अखिलेश कुमार सिंह को कार्यभार सौंप दिया है। मौके पर ये लोग वहां पे उपस्थित थे। अब देखिए, सूत्रों के अनुसार पूर्व कुलपति प्रोफेसर रविशंकर सिंह ने स्वयं इस्तीफा नहीं दिया, बल्कि अवैध नियुक्ति। ओहो, तो ये था मामला। सूत्रों के अनुसार अमर उजाला ये खबर छाप रही है कि बल्कि अवैध नियुक्तियों के कारण और दीपोत्सव के नाम पर वसूली जैसी शिकायतों की लंबी फहरिस्त को देखते हुए मंगलवार रात ही उन्हें राजभवन तलब कर इस्तीफा लिया गया है। तो आरोप ये बताए जा रहे हैं कि अवैध नियुक्ति और दीपोत्सव में किए गए अवैध वसूली के कारण उन पे ये आरोप लगे हैं, जिसके बाद उन्हें तलब करके उनसे इस्तीफा लिया गया है। ये शिका ये शिकायतें कहाँ से की गई हैं, तो यहाँ ध्यान से देखिए। इसको लेकर साकेत महाविद्यालय के एसोसिएट प्रोफेसर जन्मेजय तिवारी, अयोध्या भाजपा जिला मीडिया प्रभारी डॉक्टर रजनीश सिंह ने राज्यपाल, मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री, भारत सरकार को पत्र भेजकर कार्रवाई की मांग की थी। तो इन्होंने इन लोगों ने कार्रवाई की मांग की थी, जिसके उपरांत हुआ ये, उनका आरोप था कि क्या था, प्रोफेसर रविशंकर सिंह ने न केवल पूर्व कुलपति आचार्य मनोज दीक्षित के कार्यकाल की तमाम योजनाओं पर पानी फेर दिया, बल्कि भारत और दक्षिण कोरिया के मध्य हुए एक समझौते को भी कुलपति और उनके ओएसडी ने जानबूझकर ख़त्म कर दिया। तो आरोप काफ़ी ज़्यादा गंभीर हैं। उनका आरोप था कि उन्होंने विश्वविद्यालय में कई फर्जी नियुक्तियां कराईं। इस प्रकरण में विज्ञा विज्ञापन से लेकर चयन तक की संपूर्ण प्रक्रिया विसंगतिपूर्ण व मनमानी से भरी रही। अब हुआ ये, इसमें मेरिट के सामान्य सिद्धांत को दरकिनार कर दिया गया। इन नियुक्तियों पर रोक लगाते हुए संपूर्ण चयन प्रक्रिया की न्यायिक जांच करवाकर दोष सिद्ध पाए जाने पर संबंधित को दंडित करते हुए न्याय की मांग की गई थी। यह मांग किसके द्वारा की गई थी? यह मांग की गई थी साकेत महाविद्यालय के प्रोफेसर जन्मजय की के द्वारा, जन्मजय जी के द्वारा, इनके द्वारा यह यहाँ पे मांग की गई थी। खबर है आज की, दैनिक जागरण में इस खबर को कैसे छापा गया है, ज़रा एक नज़र उस पर भी डाल लेते हैं। तो दैनिक जागरण में आपसे यहाँ पे लिखा गया कि अनियमितता पर हटे अवध विश्वविद्यालय के कुलपति। सेम चीज़ें लिखी होंगी नीचे, ठीक है, तो इसको हम बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे। तो दोस्तों बहुत ही शॉकिंग खबर, आप इस खबर को कैसे देखते हैं, आप इस खबर को कैसे समझते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। बाकी अवध विश्वविद्यालय से जुड़ी तमाम खबरों के लिए और ख़ास तौर पे बीएड से संबंधित न्यूज़ के लिए, को क्लासेस के लिए, नोट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ सकते हैं। मुझे बहुत खुशी होगी। बाकी जैसे कोई अपडेट आती है यूनिवर्सिटी की तरफ से, जैसे कोई खबर आती है, आपको ज़रूर ज़रूर इन्फॉर्म किया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। बाकी एक कमेंट में राय ज़रूर दें कि आप इस खबर को कैसे देखते हैं, क्या लगता है आपको उनके ऊपर लगाए गए आरोप ये सही है। पहला आरोप तो लगा कि अनियमितता यानी कि फर्जी तरीके से कुछ भर्तियां करी गई, ऐसा आरोप लगाया जा रहा है। दूसरा, दीपोत्सव अयोध्या में हुए दीपोत्सव पे कुछ गड़बड़ी की भी बात की जा रही है। बाकी अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें। जय हिंद, जय भारत।